आज फिर से कश्मीरी पंडित अपनी जनम भूमी छोड़ने के लिए पलायन करने के लिए फिर से मजबूर हो गए हैं एक बार 1990 में हुए थे और एक बार यह अब फिर से वो पलायन करने के लिए मजबूर हो गए अपना घर छोड़के जा रहे हैं जिन्दगी में एक ही बार वोई घटना बड़ी दुखद थी बड़ी मुश्किल से हिम्मत जुटा के वापस अपने घर आये थे घर लोटे थे कि दुबारा अपने जमीन पे अपनी मत्र भूमी पे अपनी जनम भूमी पे फिर से घर बसाएंगे लेकिन फिर से उन्हें मजबूर होके घर छोड़के जाना पड़ रहा है मीडिया में सोशल मीडिया में खुब तस्वीरे वीडियो देख रहे हैं हम लोग किस तरह से श्रीनगर एयरपोर्ट के उपर लाइने लगी हुई है किस तरह से ट्रकों में ट्रकों के लोग ड्राइवरों के साथ मालिकों के साथ माल भाव करते हुए नजर आ रहे हैं जहां जिसको जो साधन मिल रहा है वो कश्मीर छोड़के जाने की कोशिश कर जब उनका नर्संहार हो रहा है और वो लोग चिंतितें दुखी हैं जब वो इसके विरोध में सड़क पे प्रदर्शन करते हैं तो आज की वहां मौजूदा भाजपा सरकार उनको प्रदर्शन करने के लिए भी अनुमती नहीं देती उनकी जो कोलोनिय कोलोनिय के बाहर ताला लगा दिया जाता है उनको उनकी कोलोनिय के अंदर बंद कर दिया जाता है ये किस तरह का बरताव है ऐसे वक्त जब सरकारों को उनके साथ खड़ा होना चाहिए ऐसे वक्त जब सारा देश उनके साथ खड़ा है सरकार अगर इस तरह से अपने ही लोगों के साथ इस तरह का बरताव करेगी तो आदमी का दुख दुगना हो जाता है आज भाजपा की सरकार एक ही चीज मांग रहे हैं कश्मीरी पंडित और कुछ नहीं मांग रहे तुमसे वो कह रहे हमारी सुरक्षा का इंतिजाम करो जब आप हमको वापस लेके आये थे कश्मीर में आपने हमसे प्रामिस किया था कि हम आपकी सुरक्षा देंगे आपको दुबारा पलाइन करने की जुरूरत नहीं पड़ेगी आज केवल एक ही बात मांगरा कश्मीरी पंडित कि हमें सुरक्षा का इंतिजाम करो और भारते जंता पार्टी की सरकार उनकी सुरक्षा देने में पूरी तरह से नाता लगता है कि 1990 का दौर वापस आ गया है एक 1990 का दौर था जब सारा देश कश्मीर को लेके चिंतित था और एक अब का दौर है जब सारा देश कश्मीर को लेके चिंतित है और इनके पास कोई योजना नहीं है किसी तरह की कोई योजना नहीं है जब भी वहाँ पे घाटी में कोई भी मर्डर होता है तो मीडिया में आने लगता है ग्रह मंत्री ने उच्छ सुतरीय मीटिंग बुलाई अरे कितनी मीटिंग बुलाओगे यार अब एक्शन चाहिए हम लोगों को अब कश्मीर एक्शन मानता है भारत एक्शन मांता है हिंदुस्तानी एक्शन मांते है बहुत हो गई तुमारी मीटिंग योजना क्या है तुमारे पास प्लान क्या है तुमारे पास प्लान बताओ देश को एक्शन कब करोगे कल भी मैं देख रहा था कह रहे थे उच इसपर यह मीटिंग तीन गंटे चली मीटिंग और एक मीटिंग बहुत हो गई तुम्हारी कुछ एक्षन करके दिखाओ यार जमीन के उपर लोग मर रहे हैं जमीन के उपर